हलो एडिवन, हलो बच्चों, आज की क्लास में हम इलर्क्टरी फिल्ड दिूट वे सिष्टम उफ चार्जेस का चिर्ड नियानि एक पी पॉइंट पर मल्टिपल चार्जेस की वझे से एक सिष्टम की वझे से और एक ऐसा सिस्टम जिसमें बहुत सारे चार्जे से की वज़े से टोटल कितना एलाक्टरी फिल्ड यह अपलाए होगा हम उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे आज हम उसका क्या देरिवेशन यहां करने वाले हैं इसके लिए बच्चोँ मैंने चार्जे ले रहे हैं में फर्सार्ज मैंने था क्यूवन ले रहा है कि मैं फ्रित रहरे हैं पूट्र बीमें और था स coronavirusकि ले रहे हैं इन चार्जेस की वज़े से, सभी चार्जेस की वज़े से हम इस P पॉइंट पर इलेक्टिफ इंटेंसिटिय में find out करना है इस Q1 का P के रेक्सपैट में यह यह कह सकते है, Q1 से P का जो पोजिशन वेक्टर है वो R1 है Q2 से P का वेक्टर R2 है, Q3 से P का R3 है और N से P का R1 है और हम यह माल चुके हैं, इस Q1 का इस P पर इलेक्टिफिल कितना E1 है Q2 के कारण P पर इलेक्टिफिल E2 पोजिटिव चार्ज ले रखा, पोजिटिव में इलेक्टिफिल बाहर की साइड होता है तो इस P से आपने बाहर की साइड इसका डारेक्टिफिल ले रखा है नेगिटिव लेते तो डारेक्टिफिल ले लेते हैं, अंदर कर लेते हैं इस Q3 के कारण इस P पर इलेक्टिफिल E3 ले रखा है, direction आउटसाइड होगा, आउटवर रखा है QN के कारण भी EN पर हमने P पर Electrify EN ले रखा है तो हम ये Total Electrify P Point पर इन सभी Charges के किस से Find Out कर पाएंगे तो इसके लिए हमने लिखा है Electrify Intensity at a Point जैसे आपको P Point पर Find Out करना है Office System, Acastle System जिसने बहुत सारे Charges है, is the Vector Sum एक Vector Sum के Equaloga of Electrify At that Point of Individual Charges Statement क्या कह रहा है, कि जैसे P पर जो Electrify Intensity आएगा वो E1 E2 E3 और EN इन सभी के Vector Sum के क्या आएगा Equal आएगा इन सभी Charges के वज़े से जो Electrify आ रहा है उनके Vector Sum के Equal Total Electrify Intensity P Point पर प्राप्त होगा यानि यदि Multiple Charges के वज़े से Electrify Intensity हम फाइड करें, तो Electrify Intensity इस P Point पर जो आएगा इन सभी Charges के वज़े से इन सभी Charges के वज़े से जो Electrify लग रहा है उन सभी के Vector Sum के Equal आएगा और हमें बच्चों, Electrify पता है क्या होता है, क्या होता है क्यू अपॉर आर इसक्वार होता है और Vector Form Medium लिखे इसको तो यह होगा KQ पर R Magnitude का Square और R का यह के पाजएगा, यह Vector Form होगा तो हमें यहाँ Vector Form में लिख लेना है तो चलो लिखते हैं Vector Form में E1 और यहाँ E1 जो बच्चों Vector Form में होगा तो क्या होगा? देखो KQ1 KQ1, देख सकते हैं या हमें देख सकते हैं 1 के कारण है E1, E1 जो बच्चों Vector है वो 1 के कारण है और यहाँ Position Vector क्या ले रहा का? R1 ले रहा का, यह Mod का Square और यह R1 का Cape हो जाएगा तीक है? इसी तरीके से ही KQ, यह R2 का Magnitude का Spire हो गया और यह R2 का Cape हो गया अगे यहाँ लिख देता हूँ KQ3 हो गया R3 हो गया और यह R3 का Cape हो जाएगा As it is N वाले का क्या होगा? KQN और RN Magnitude का Square और RN का Cape हो जाएगा ठीक है? अब यहाँ यदि हम इसको एक Series की Form में देखें तो एक Series यहाँ पर बंद रही है बच्चो और उस Series में जो Common आ रहा है यहाँ हम इसका Sequence की Form में लिखते हैं तो कैसे लिख रहे है? समझते हैं भई यहाँ हम देखें बच्चो की के, के, के के सभी सब्सक्राइब है Common आ रहा है यह 2, 3 कहाना तक जा रहा है? N तक जा रहा है वही Series यहाँ I के साथ बंद रहा 1, 2, 3 आगे तक जा रहाै वही Series बच्चो यहाँ इस Unit Vector के साथ बंद रहा है 1, 2, 3, N तक जा रहा है तो मैं यहाँ Q का Series यहाँ बंद रहा आई लिख देता हूं यह r i mod का i square यह r i का cap और i का value 1 से लेकर कहा तक move करना है n तक move करना है तो यह हमने पास में एक ऐसा system जिसमें n charges है उसकी वज़े से total electric field है तो total electric field है सभी charges के vector sum के electric field के vector sum के क्या आता है equal आता है ठीक है बचो Thank you झाल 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 झाल